हैं हुरैन फातिमा। हुरैन फातिमा भी आर्टिस्ट हैं और मेरी पेंटिंग्स में से काफ़ी सारी चीज़ें गलतियाँ ये निकाल लेती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी आई हैं और इन्होंने देखा कि जी ये मैं काम कर रही हूँ, तो उन्होंने फ़ौरन से पॉइंट आउट कर दिया कि यहाँ पर आपने भी पेंट नहीं किया, ये चीज़ें आपने छोड़ दी हैं, ये गैप्स छोड़ दी हैं। तो वो फ़ौरन से इन चीज़ों को काफ़ी पिक कर लेती हैं। और
अच्छा कोको टेट टेट अभी गिर जाओ।
और ये है मेरी भतीजी। तो हूर, कैसी हैं आप?
ठीक।
तबीयत ठीक है आपकी?
हम्म।
अच्छा, आप पेंटिंग करते हो?
हम्म।
कौन सी पेंटिंग करते हो आप?
ये लाली।
आप अपनी पेंटिंग दिखाओ। वाओ, ये है जी मेरी हूर की पेंटिंग। हूर, आपने क्या बनाया है ये?
पेयर।
और और अच्छा, हम्म,
ये और बीबी है। ये ये आटो।
आहा, हूर की लैंग्वेज की समझ <laughs> आ, मुझे आती है।
ये दादा
और जो ये कह रही हैं वो अपना बता रही हैं कि जो उन्होंने एक पेड़ बनाया है और उसके बाद उन्होंने आ, कुछ गाड़ियाँ बनाई हैं, एरोप्लेन बनाया है।
टी टप टप
चलें जी हूर, अब मैं अपनी वीडियो स्टार्ट कर लूँ?
हम्म।
अब मैं सबको बताऊँ मैंने क्या बनाया है?
हम्म।
चलें ठीक है, मैं सबसे बात कर लूँ फिर आपकी बात करवाऊंगी। ठीक है? ठीक है, ठीक है जी।
हम्म।
अच्छा जी, आ, आज के इस लेसन में या आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने यहाँ पर एक आ,
टेट टेट गिर गई।
मैंने यहाँ पर ये पेंटिंग बनाई और आप लोगों के साथ शेयर, शेयर कर रही हूँ। इस पेंटिंग में सूफीज़म पे ये पेंटिंग है और मैंने आप लोगों से एक पोल पूछा था। बस अभी नहीं, अब बस ठीक है, आराम से बैठो आप। आ, मैंने एक पोल पूछा था जिसमें पूछा था कि जी मैं कुछ कोर्सेज फ्री आप लोगों के लिए आ, लेकर आना चाह रही हूँ। और वालेकुम अस्सलाम आसमा, कैसी हैं आप? ठीक हैं। तो उसमें आप लोगों से पूछा गया कि सूफीज़म से रिलेटेड कोर्स चाहिए आपको या बेसिक्स ऑफ ड्राइंग पेंटिंग से रिलेटेड आपको चाहिए। तो आप लोगों ने जो मुझे फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पे जो मुझे पोल मिला है उसमें मुझे मेरे पास आया है कि जी फिफ्टी फिफ्टी दोनों पे, और जो यूट्यूब पे मेरे पास आया है उसमें सिक्सटी फोर और उस पर मेरे पास आया है सिक्सटी फोर और यानी सिक्सटी फोर की रेशो के हिसाब से। तो फिर मैंने ये डिसाइड किया है कि मैं आपके साथ दोनों कोर्सेज शेयर करूँगी। फुल फ्लेज जो मेरे कोर्सेज़ हैं उनके लेसन्स, तमाम lesson round about twelve twelve lessons दोनों के हैं।
तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और इंशाअल्लाह ताला दिसंबर ट्वेंटी फिफ्थ से मैं पहला कोर्स जो हमारा है, यानी कि सूफिज़म से रिलेटेड, सूफिज़म पेंटिंग से रिलेटेड जो कोर्स है, ये आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मेक श्योर कि आप आप लोगों की तरफ से मुझे मैक्सिमम, मैंने वीडियोस भी इसीलिए ज़रा कम कर दी थी कि आप लोगों का रिस्पांस को बहुत ज़्यादा आ, मेरे चैनल पे नहीं था। सो I decided कि मैं ये सारी चीज़ें छोड़ दूँ, लेकिन बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट पे I am again towards my YouTube channel. अच्छा जी, कुछ मैंने चीज़ें ली थी और मैं आप लोगों को दिखा दूँ। आ, मैंने आ, पिछली वीडियो में, पिछली अनबॉक्सिंग में मैंने आपको दिखाया था कि मैंने कैनवस पैड लिया गोल्ड स्टार का। मैंने इसे यूज़ किया है, बट जो अच्छी क्वालिटी थी, बहुत ज़्यादा या एक्सपेक्टेड क्वालिटी थी, वो इसकी नहीं है, ठीक है। मतलब बहुत मुझे पसंद नहीं आया बेसिकली। तो मैं मैंने कहा, मैंने सोचा कि आप लोगों को साथ ही बता दूं कि क्या ये पेंट एब्जॉर्ब करता है, नहीं करता, या किस तरह से है। तो एक्रेलिक्स में तो ये मेरे लिए कोई बहुत ज़्यादा कारामद चीज़ नहीं रही। हाँ, विद फॉर जस्ट प्रैक्टिस आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ कैनवस शीट्स में, कैनवस पैड्स में जो अच्छा कैनवस पैड रहा है वो कीप स्माइलिंग का रहा है। मैंने ये यूज़ किया है और इसकी तमाम जो पेजेस थे, जो शीट्स थी, बड़ी अच्छी क्वालिटी में थी। सो अब यूज़ करके आप लोगों के साथ रिज़ल्ट शेयर कर रही हूँ कि मैं इसमें कीप स्माइलिंग का आपको रिकमेंड कर रही हूँ, आप वो लें। दूसरी चीज़ जी, मैंने आपको अपनी अनबॉक्सिंग की वीडियो में ये कलर्स दिखाए थे, ये थे काइवेलरी के फ्लोरोसेंट कलर्स थे ये, ठीक है। आ, मैंने इनको यूज़ किया बट कोई एक अच्छा रिज़ल्ट मुझे नहीं मिला, या मैं उसे कहूँ कि बड़ा कोई इम्प्रेसिव रिज़ल्ट होता। तो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगी कि फ़िलहाल आप ये परचेज़ मत करें। उस टाइम पे मैंने अनबॉक्सिंग की थी कि मैंने क्या क्या किस रेट में परचेज़ किया। अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि मैंने इनको यूज़ किया, बट जो एक नियॉन टाइप इसका रिज़ल्ट होना चाहिए था वो इसमें नहीं आया। वालेकुम अस्सलाम सादा, कैसी हैं आप? ठीक हैं? अच्छा जी, आप लोग सब पहले मेरी हूर से भी मिलने। हूर, सबको हाय बोलो आप।
हाय।
कैसी हो आप?
हाय।
कैसी हो आप? सबसे पूछो कैसे हैं सारे।
आप जाके का
ये तो नीचे करो। हाँ पूछो अब सबसे।
आप जाके का
वो आपसे पूछ रही हैं आप सब ठीक हो, लेकिन अपने ही अंदाज में, अपने ही मूड में वो कुछ बातें कर रही हैं। तो जी आप लोग डेट्स ज़रा नोट कर लें। ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से,
आप दिखाओ लाठी तो आओ।
ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से आप लोगों के साथ मैं सूफिज़म पेंटिंग कोर्स जो है वो शेयर करूँगी। और फिर उसके बाद with the gap of one week मैं बेसिक्स ऑफ ड्राइंग का जो कोर्स है वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आज हूर क्योंकि बड़ी एक्साइटेड हैं कि वो आप लोगों के सामने बैठी हुई हैं और आज उसने वो तमाम हरकतें करनी हैं जो वो पहले कभी नहीं करती। ठीक है, आपको सारे हेलो कह रहे हैं।
हेलो।
अच्छा, ये जो पेंटिंग है इसमें मैंने जेसो जेसो यूज़ किया और जेसो मैंने आपको अपनी अनबॉक्सिंग की प्रीवियस वीडियो में दिखाया था कि जिसमें आ, ये मैंने जेसो परचेज़ किया था। तो जेसो का रिज़ल्ट बहुत अच्छा रहा है। मैंने इस जेसो को पहले कोट किया और फिर उस बाद जब इंशाल्लाह आप सूफिज़म पेंटिंग कोर्स देखेंगे यूट्यूब पे तो उसमें कंप्लीट ट्यूटोरियल मौजूद है इस चीज़ का कि मैंने क्या किया। आ, लेकिन बताने का ये है कि मैंने ये रिज़ल्ट ये अप्लाई किया और उससे बड़ा ही अच्छा सा इम्पैक्ट आया। वीडियो उसमें जो हमारे पास इमेज है ये बड़ा प्यारा बना और कलर्स अप्लाई करना बड़ा आसान हो गया, ठीक है। तो इंशाअल्लाह ताला इस पे हम मज़ीद बात करेंगे। फिर जो बेसिक्स ऑफ ड्राइंग के कोर्स में मैंने चीज़ें बतानी हैं, मैंने कहा थोड़ा सा आपको एक गो थ्रू दे दूं उसके बारे में। हम ड्राइंग से स्टार्ट करेंगे कि बेसिक आप ड्राइंग क्या करने वाले हैं। पोर्ट्रेट्स की मैं बात नहीं करूँगी क्योंकि मैं ख़ुद पर्सनली पोर्ट्रेट्स वगैरह पे बहुत ज़्यादा काम नहीं करती हूँ। अगर सूफिज़म में आप देख देखें तो मैं यहाँ पे एक एब्स्ट्रैक्ट उनका देती हूँ, लाइक एग्जैक्ट फेस फीचर्स नहीं होते और एग्जैक्टली हैंड फीचर्स नहीं होते, तो हम उस कोर्स में भी यही चीज़ें देखेंगे, ठीक है। ड्राइंग में फिर हम लैंडस्केप, फ्लोरल्स और स्टिल लाइफ की बात करेंगे और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपके साथ मैं वो तमाम वीडियोस शेयर करूँगी। तो आ, फिर उसके बाद और जो मैंने मटेरियल्स लिए थे उनमें कुछ ब्रशेस भी मैंने लिए थे। एक आपको याद होगा जिन लोगों ने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी, मैंने ये पूरा एक सेट दिखाया था आप लोगों को। तो ये बड़ी अच्छी क्वालिटी का सेट निकला है, तो ये मतलब अच्छा है, सही। अच्छा जी, एक आप लोग, कुछ लोग मुझसे ये क्वेश्चन करते हैं कि जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ तो वो बना मैं किस तरह से रही होती हूँ। तो मैंने जी हमारे मेरे पास यहाँ पर ईज़ल मौजूद है, इस ईज़ल पे मैंने ये अपना कैनवस रखा हुआ है, ईज़ल मौजूद है, एक मेरे पास ये वुडन बोर्ड मौजूद है, ठीक है, और उसके बाद मेरे पास है रिंग लाइट। बेसिकली लोग रिंग लाइट तो सेल्फीज़ के लिए यूज़ कर रहे होते हैं और मैं यूज़ करती हूँ उन्हें एज ए ये रिंग लाइट को एज ए स्टूडियो लाइट के तौर पे। तो जितना मेरा काम है, जितना छोटा सा एक सेटअप है, उसमें ये काफ़ी रीज़नेबल रह जाता है, ठीक है जी। सो अभी थोड़ी सी हम हूर से बातचीत करते हैं। हूर, आप बोर हो रही हो? क्यों बोर हो रहे हो?
आप वो फुल हैप्पी बर्थडे आओ नहीं।
वो कह रही हैं कि जी उसकी हैप्पी बर्थडे और आप लोग आए नहीं, तो उन्हें पता ही नहीं था आपकी हैप्पी बर्थडे। कब थी आपकी हैप्पी बर्थडे?
जुब्बा।
आपकी सुबह हैप्पी बर्थडे थी। आज आपने क्या खाया?
केक।
केक खाया? अच्छा, ये पेंटिंग इधर आओ ना ज़रा, इधर से आओ। इस पेंटिंग में क्या क्या मिस्टेक्स हैं? ऊपर से आओ, उधर से आओ, उधर से आओ। ये पेंटिंग कैसी बनाई है मैंने?
अच्छी।
तो इसमें कहाँ पे मैंने मिस्टेक की है? मिस्टेक कहाँ पे की है?
और नहीं, वो छोड़ा कहाँ है? पेंट मैंने कहाँ नहीं किया?
या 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 या
ये पेंट नहीं किया ना, तो करना चाहिए मुझे पेंट।
और
अच्छा, ये कौन सा कलर है?
जीरो
ब्लू। और ये कौन सा कलर है?
जेड
और ये कौन सा कलर है?
गिल
अच्छा, और ये नीचे कौन सा कलर है?
कैट
ब्लैक। वाह, आपको सारे कलर्स के नेम आते हैं। ये ऑरेंज कलर है, आपको सारे कलर्स के नेम्स आते हैं। आपको कौन से कलर्स अच्छे लगते हैं?
और येलो का है।
येलो मैंने किया ही नहीं इसमें, येलो तो मैंने किया ही नहीं है। रुक जाऊं? अच्छा जी, वो कुछ और रूम से ढूंढेंगी और वो मुझे दिखाएंगी कि यहाँ पर मैंने येलो कलर किया हुआ है। अच्छा, इसमें से बता दो ना आप, मैंने येलो कलर कहाँ किया है, इसमें से बता दो।
मैं उठूं।
नहीं, आप बैठ के ही बता दो मुझे।
ये केक, ये गिल, ये गे, ये टाइट,
हाँ, अब आप लोगों को समझ आई है कुछ? फिर से बताओ ज़रा आप।
ये केक,
ये पिंक, अच्छा ये कौन सा है?
ये
हाँ, अभी आपने बताया ना, वाइट और, और,
टाइट और गिल और गे।
और ग्रीन और ये ग्रे कलर है। अच्छा जी, चलो अभी हूर का मुझे एक और एतराज़ था कि फूफो आपने इसकी साइड्स को नहीं किया, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट टिप भी है जो हूर की वजह से मुझे याद आ गई कि जब भी हम लोग कैनवसेस पे काम करते हैं, इंशाल्लाह आगे भी हम देखेंगे, क्योंकि अभी इस बच्ची ने पॉइंट आउट किया कि आपने यहाँ पे तो कलर किए ही नहीं है, तो आप कैसे कह सकते हैं ये कंप्लीट है, राइट। सो इंशाल्लाह ताला वापस अपने uh, सिलसिले पर मैं आऊँगी आप लोगों के साथ बहुत जल्द, जब यूट्यूब पर आप लोगों को मेरे दो कोर्सेज़ भी फुल फ्लेज मिलेंगे, ठीक है। ये वही कोर्सेज़ हैं जो पहले जिनकी रजिस्ट्रेशन ओपन भी की थी, लेकिन आई डिसाइडेड के on the occasion of twenty fifth December की हमारे कायदे आज़म की बर्थ डेट है, तो उनके इस मुबारक मौके पे I decided कि आप लोगों के साथ कुछ शेयर मैं करूं। सो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के साथ काफ़ी सारी चीज़ें अब आगे शेयर होने वाली हैं। अच्छा, दूसरी एक और चीज़ आएगी, आ, मैं आपसे ज़रा पूछना चाह रही थी कि ज्योमेट्रिक पैटर्न्स अगर आ, उन पर और उनके स्टेंसिल्स पर वीडियोस बनाई जाएं तो क्या आप लोग मतलब इंटरेस्टेड हैं इसमें, इस्लामिक ज्योमेट्रिक पैटर्न्स जो हैं? जल्दी से कमेंट्स में मुझे बताएं, जल्दी से। और आप जा रहे हो? सबको बाय तो कह जाओ। नहीं, नाराज़ हो गई हो? चलो ठीक है, बाय बाय।
हाँ जी, इस्लामिक ज्योमेट्रिक पैटर्न्स और यानी ये अब दो तीन चीज़ें एक साथ आप लोगों के साथ मैंने शेयर करनी है। अच्छा, एक चीज़ और अभी काम करते करते मुझे याद आया कि अब आप लोग सोचते हैं और बड़े लोगों का मुझसे क्वेश्चन होता है कि जी हम एक्रिलिक्स पे काम करते हैं तो हमारे एक्रिलिक्स बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं, और ये जो पैलेट मैंने बनाया हुआ है इट्स मोर देन फोर और फाइव डेज़ के ये इसी तरह है। और आप कलर्स को देखें ज़रा तो आप लोगों को अंदाज़ा होगा कि कलर्स अभी तक लाइव हैं। ये आप देखें कलर्स अभी तक लाइव हैं। ये किस तरह है कि मैं इनके अंदर वाटर स्प्रे करती हूँ। तो आप लोगों को जो मैंने हमेशा अपने वीडियोस में बार बार बताया कि आप लोग वाटर यूज़ करें, वाटर यूज़ करें। अभी भी बैठे बैठे जहाँ मुझे कहीं लग रहा है कि ये कलर मेरा ड्राई हो रहा है तो मैं बस उसमें हल्का सा स्प्रे कर देती हूँ। उससे क्या होता है, एक तो कंसिस्टेंसी भी सही रहती है और पेंट भी मेरे ड्राई नहीं होते। और अब मैंने ये स्प्रे कर दी है और अब ये मेरा टाइम अच्छा खासा निकाल देंगे। और इन केस अभी मुझे ये यूज़ नहीं करने तो मैं इन्हें टेप कर दूँगी और ये सील हो जाएंगे। या आप प्लास्टिक जो होता है रैप वो यूज़ कर सकते हैं इसको सील करने के लिए। सो, आप लोगों में से किसी के भी कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप लोग मुझे पूछ सकते हैं। मैं आपको कीप स्माइलिंग के कैनवस पैड का रिज़ल्ट और जो हमारे पास जो मैंने अभी परचेज़ किया था पिछले दिनों गोल्ड स्टार के कैनवस पैड, इन दोनों का जो कंपैरिजन है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, अब ज़रा ऑब्ज़र्व कीजिएगा कि मैंने क्या कहा है। ये है जो कीप स्माइलिंग के कैनवस पैड की शीट पे मैंने काम किया था। तो आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से नज़र आ रहा है। एब्जॉर्ब भी कर रहा था और कलर्स को मर्ज करने में बड़ा मुझे अच्छा लगा इसके ऊपर। बिल्कुल जैसे कैनवस पे हम काम करते हैं उसी तरह आ, उसी तरह ही इसका भी रिज़ल्ट था, ठीक है। और ये मैंने कुछ काम किया है गोल्ड स्टार के कैनवस पैड पे। नो डाउट रिज़ल्ट अच्छा है, बट इस पे पेंट बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं फ़्लो करना, वो चीज़ है, शाइनी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और एक वो प्लास्टिक वाला या आप जिसे कहते हैं ना फोटोग्राफी पेपर जो हम ट्रेडिशनल कैलीग्राफी में यूज़ करते हैं, उसका इम्पैक्ट थोड़ा ये ज़्यादा देता है बनिस्बतन कैनवस के। सो, मैंने आपको इनके रिज़ल्ट्स बता दिए हैं और अपनी अपनी तरफ से जो रिकमेंडेशंस हैं वो भी मैंने आपको बता दिए हैं, बाकी आप पर डिपेंड करता है। अब दोनों ही ए फोर साइज़ थे, ये दोनों ही ए फोर साइज़ थे, लेकिन आप देख सकते हैं कि साइज़ में डिफरेंस भी है। तो आ, जो हमारे पास कीप स्माइलिंग का आर्टिस्ट कैनवस पैड है वो नीचे वाला है, उसका साइज़ ए फोर में भी थोड़ा सा बड़ा है। और जो हमारे पास गोल्ड स्टार का कैनवस पैड है, उसमें भी, उसमें थोड़ा सा साइज़ डिफरेंट है और वो थोड़ा सा छोटा है, ठीक है जी। सो इंशाअल्लाह ताला ये हो गया। एक और चीज़ आज आप लोगों के साथ मैंने शेयर करनी है। आप लोगों के पास पुराने कैनवसेस पड़े हुए हैं? कोई ऐसे कैनवसेस जो आपने, जी बिल्कुल कलर्स ऑफ लाइफ आप पूछ रहे हैं कि जी लार्ज साइज़ क्या मिल जाता है शीट में? जी बिल्कुल मिल जाता है। मैंने तो ए फोर साइज़ रखा हुआ है फॉर my फिजिबिलिटी, क्योंकि अगर मैंने बड़े साइज़ पे करना होता है तो मैं फिर यूज़ करती हूँ कैनवसेस, लेकिन छोटे साइज़ के लिए ए फोर इज़ इनफ, आपको ए थ्री ए टू में भी मिल जाएगा। Kindly tell me how to buy these canvas pages. Asma Malik, you can buy all these canvas pads. मैं फिर रिकमेंड कर रही हूँ कीप स्माइलिंग का यूज़ कीजिएगा, ये गोल्ड स्टार वगैरह का यूज़ नहीं करना, ठीक है ना। तो आप ये यू क्या ऐसे कहते हैं, दो तीन शॉप्स हैं, आपको मैं बता देती हूँ। एक चैप्टर टू है मुल्तान में है, ऑनलाइन भी वेबसाइट मौजूद है। रॉबिन आर्ट है, ये लाहौर में है, ऑनलाइन फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे इनका पेज मौजूद है, और दराज पे भी अवेलेबल हैं, सो दराज से भी मिल जाएंगे। अच्छा जी, आप लोगों के लिए एक और गुड न्यूज़ है, गेस करें क्या हो सकती है, क्योंकि अभी मेरे पास थोड़ा सा टाइम बना है तो मैंने कहा कुछ और ऐसी टेक्निक्स जिन पे अभी तक मैंने काम नहीं किया वो आपके साथ मैं शेयर करूं। गेस करें एक और नई चीज़ जिस पे मैं मैंने अभी तक काम नहीं किया और मैं काम करने वाली हूँ आप लोगों के रिकमेंडेशन पे, वो कौन सी हो सकती है? जल्दी से बताएं, जल्दी से जल्दी से देखते हैं सबसे पहले गेस कौन करता है। And I am really excited for that technique जो मैं अब यूज़ करूँगी, क्योंकि मैंने पहले उस पर काम नहीं किया। और जो लोग रेगुलरली मेरे चैनल को, मेरे कोर्सेज़ को फॉलो करते हैं, उन्हें बड़ी अच्छी तरह से अंदाज़ा होगा कि मैंने अभी तक किस चीज़ को टच नहीं किया। सोचें सोचें सौदा, आप तो सोचें लाजमी। जी ओल्ड कैनवस की भी मैं अभी आप लोगों को एक सोल्यूशन बताती हूँ, बल्कि आप लोगों को लोगों को करके दिखाऊंगी, ठीक है। तो जल्दी से पहले आप मुझे बताएं ना कि मैंने अभी तक कौन सा ऐसा काम है या टेक्निक है जो बज़ाहिर आप लोगों के साथ शेयर नहीं की। गोल्ड फॉयल, अच्छा, और एक तो गोल्ड फॉइल, बिल्कुल मैंने गोल्ड फॉइल को अभी तक टच नहीं किया। एक चीज़ और है और वो है फ्लूइड आर्ट। मैंने खुद ही बता दिया, मैंने फ्लूइड आर्ट पे काम नहीं किया अभी तक, या पोरिंग टेक्निक्स जो है एक्रिलिक मीडियम में पोरिंग टेक्निक, मैंने इन दो चीज़ों पे काम नहीं किया ना, ठीक है। एक एक तो गोल्ड फॉइल पे काम नहीं किया और एक मैंने आ, कैसे कहते हैं पोरिंग जो है लिक्विड पोरिंग या फ्लूइड पोरिंग, उस पर काम नहीं किया। तो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि मैं ले मैंने मंगवा लिया है दराज से फ्लूइड जो मीडियम है इसका, पोरिंग मीडियम वो, और इंशाअल्लाह ताला बड़ी जल्दी आप लोगों के साथ कुछ बैकग्राउंड्स जो हैं वो मैं शेयर करूँगी। कैनवसेस भी आ गए हुए हैं, काफ़ी सारे कैनवसेस आ गए हैं, अभी आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखें जी, काफ़ी सारे कैनवसेस मेरे पास आ गए हुए हैं, चीज़ें काफ़ी आ गई हैं, तो अब बस टाइम मैनेज करना है और आप लोगों के साथ बहुत सारा कंटेंट शेयर करना है। सो मेक श्योर कि आप लोगों की पार्टिसिपेशन मेरी तर, मेरे लिए फुल हो, क्योंकि मैं अपलोड करूं, मैं मेहनत करूं, रिसोर्सेज भी यूज़ होते हैं, टाइम भी यूज़ होता है, क्योंकि एक एक वीडियो जो आप लोगों तक पहुंचाई जाती है, चाहे वो कोर्स है, चाहे वो आ, ये यूट्यूब की वीडियोस हैं, पहले शूट करना, ठीक है, फिर शूट के साथ साथ, क्योंकि घर के एनवायरनमेंट में आपको पता है कि शूट भी आपको रात को करना है जिस टाइम खामोशी है, ठीक, उसके बाद शूट करके एडिटिंग करना, एडिटिंग करके अब जब मैं एडिटिंग करती हूँ अच्छे क्वालिटी आप लोगों तक पहुंचाने के लिए मेरी एक एक वीडियो तकरीबन three to four G B की होती है, तो अब फिर मुझे वो कंप्रेस करनी पड़ती है ताकि एक अच्छी क्वालिटी विद रीज़नेबल साइज़ आप तक पहुंचे, वो पहुंचाई जाती है। अपलोडिंग और ये सारी चीज़ें बड़ा टाइम लेती हैं, लेकिन जब आप लोगों की तरफ से कोई ज़्यादा अच्छा रिस्पांस नहीं मिलता तो फिर दिल बड़ा खफा होता है। तो इसलिए वो तमाम लोग जो नए हैं, काइंडली अगर आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो आर्टिस्ट के लिए तो ये एक खुराक है, ठीक है, वो खुश हो जाता है बंदा कि चलें जी मेरे चैनल को लाइक किया गया। तो फ्लूइड पेंटिंग आप लोगों के साथ बहुत जल्दी शेयर होने वाली है। अब मैंने अभी आप लोगों से क्वेश्चन किया था कि अगर आपके पास पुराने कैनवसेस पड़े हैं तो आप उनका क्या करते हैं, कोई मुझे बताएगा? कोई कैनवसेस पड़े हैं जो वो लोग जो कोर्सेज मेरे साथ कर चुके हैं, पुराने जो मेरे स्टूडेंट्स हैं वो जो इस टाइम ऑनलाइन हैं, जिन्होंने मेरे साथ कोर्सेज किए हैं, आप लोगों के पास भी काफ़ी सारे कैनवसेस मौजूद होंगे, है ना, पड़े होंगे ना? तो उन कैनवसेस का आपने क्या किया जो आपने प्रैक्टिस में यूज़ किए या आपको लगता है कि वो डिस्प्ले नहीं हो सकते, क्या किया आपने? फेंक दिए हैं सारे या रखे हुए हैं? अगर तो रखे हुए हैं तो आप वो तमाम कैनवसेस रीयूज़ कर सकते हैं। बेसिकली मैं तो रीयूज़ ही करती हूँ, क्योंकि इतने आ, हम भी ना इस इस तरह से हों कि हम रिसोर्सेज को वेस्ट करें। एक आर्टिस्ट के लिए, एक Painting Artist के लिए कैनवसेस, पेंट्स, ब्रशेस, यही हमारे रिसोर्सेज हैं। तो हमें अपने रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं करना, उनको इस काबिल बनाना है कि हम वो रीयूज़ कर सकें। तो आमना आलम कहती हैं कि वो रीयूज़ करते हैं। Colours of life, me too, background change करके फिर यूज़ कर लेती हूँ। गुड, मुझे ऐसे लोग बड़े अच्छे लगते हैं जो ये रीयूज़ करते हैं ना, बड़े कमाल के लोग हैं। अदरवाइज़ वो तमाम लोग जो ये कहते हैं कि नहीं मैं क्या करूँ इन कैनवसेस का, मैं तो फेंक दूँगी या मैं फेंक दूँगा, मैं इनको कहीं यूज़ नहीं कर सकता। तो आपके पास बड़े अच्छे ऑप्शंस हैं। एक तो gesso ये है जो मार्केट में अवेलेबल है, अच्छी क्वालिटी है इसकी, आप ये यूज़ करें, ठीक है।
ये देखें ना, जो मैंने यहाँ पर टेक्सचर देने के लिए यूज़ किया है, आप ये जैसो अप्लाई करके कुछ और नहीं तो कम अज़ कम एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग ज़रूर बना सकते हैं। गुड सौदा आप वाला काम एक दफ़ा मैंने किया था, मैं आपको बताऊं उसका किस्सा। एक पेंटिंग थी आ, जो मैंने बनाई और मैंने बनाई थी वो किस साइज़ पे, वन नहीं नहीं वो था 18 इंचेस इंटू 24 इंचेस की वो पेंटिंग थी, काफ़ी बड़ी पेंटिंग थी वो। अब जब वो काफ़ी बड़ी पेंटिंग थी तो जिन्होंने बनवाई थी, मैंने जब उन्हें दिखाई तो उन्होंने कहा, हालांकि वो दिखने में बहुत ज़बरदस्त थी, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं ये कलर्स आपने थोड़े ऐसे कर दिए, हालांकि बिल्कुल ठीक थी, उनका अपना वहम था। तो मैंने कहा जी ठीक है, कोई मसला नहीं, हम कलर्स चेंज कर लेते हैं। मैंने मैं गई मार्केट, उसी टाइम मैंने येलो कलर लिया और मैंने ब्लैक स्प्रे लिया, मैंने उस कैन और एक नया कैनवस भी लिया, तो मैंने उस कैनवस पे फ़ौरन से ब्लैक स्प्रे किया, उसे तो मैंने एक साइड पे रख दिया, नया कैनवस लिया और मेरे ख्याल से एक डेढ़ घंटा लगा था और मैंने दोबारा वो पेंटिंग बना दी। प्रीवियस जो मैंने पहली वही पेंटिंग बनाई थी तो तब मेरा काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा था, लेकिन मैंने ये अंदाज़ा कर लिया कि जी इसके जो देखने वाले हैं या परचेज़ करने वाले हैं वो कुछ और ही माइंड के साथ चल रहे हैं, तो मैंने भी फिर उनके माइंड को रीड करते हुए दोबारा काम किया, कर दिया, वो उन्हें बड़ा पसंद आया, उन्होंने रख लिया। जो मेरा ब्लैक कैनवस था, यानी जिसमें मैंने स्प्रे की थी, उसे मैंने क्या किया, उस पर मैंने की कैलीग्राफी और वो एक अलग कस्टमर को मैंने सेल कर दी। तो ये इस किस्म के जो रीयूज़ वाली टेक्निक्स हैं वो मैं करती रहती हूँ। आप लोगों को एक चीज़ मैंने पिछले दिनों शायद किसी लाइव सेशन में दिखाई हो, और वो ये था मेरा Homemade gesso. ये देखें, ये है Homemade gesso. आप में से कुछ लोगों की शिकायत आती हैं कि जी हमारा जैसो पड़ा पड़ा ब्लैक हो गया। जी हाँ, ब्लैक होगा, बिल्कुल होगा, लेकिन जब आप कैनवस वगैरह पर, इससे पहले कि वो ब्लैक हो और आप अपने कैनवस वगैरह पे अप्लाई कर लेते हैं तो वो ठीक रहता है। ब्लैक ये तब होता है क्योंकि इसके अंदर आ, नमी आ जाए, ठीक है, आ, नमी आ जाए इसमें, तो उस वजह से ब्लैक हो सकता है। और मेरा तो ये देखें बिल्कुल भी कहीं से भी ब्लैक नहीं हुआ, तो मैं ये जैसो अप्लाई कर लेती हूँ अपने कैनवसेस पे, ठीक है। अब अगर तो मैंने टेक्सचर्ड काम करना है, अच्छा ये जैसो किस तरह से बनाना है बता दूं कि रहने दूं? बता देते हैं। इसमें मैंने यूज़ किया था, जो जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो ज़रा नोट डाउन कर लें, काफ़ी अच्छा ही हो गया, लेकिन चलें रिवाइज़ करते हैं माइंड में, थोड़ा सा रिकॉल करते हैं चीज़ों को। इसमें तो एक मैंने यूज़ की थी आपकी जर्मन ग्लू, वाइट ग्लू जिसे आप कहते हैं ना, German glue, wood wood glue जो आप यूज़ करते हैं लकड़ी के लिए, जो कारपेंटर्स यूज़ करते हैं, वो ग्लू मैंने यूज़ की थी। और साथ मैंने यूज़ किया था कॉर्न स्टार्च, ठीक है, जो खुला माया जो मिल जाता है, खुला कलफ जिसे कहते हैं, माया जो कपड़ों वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो मैंने यूज़ किया था वो। और मैंने साथ में विनेगर यूज़ किया था इसमें, और मैंने यूज़ किया था क्या प्लास्टर ऑफ पेरिस, थोड़ा सा प्लास्टर ऑफ पेरिस। अगर आपके पास टेल्कम पाउडर पड़ा है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ कॉर्न स्टार्च, ठीक है जी। सो अब कंसिस्टेंसी इनकी कितनी थी, आपने कॉर्न स्टार्च ज़्यादा यूज़ करना है। लेट्स सपोज अगर आपके पास, आ, एक कप कॉर्न स्टार्च है तो आपने उसमें आधा कप ग्लू यूज़ करनी है, ठीक है। और फिर उसमें एक से दो टेबल स्पून, या सॉरी एक से दो टीस्पून आपने विनेगर के यूज़ करने हैं। अगर आ, और थोड़ा सा लाइक टू थ्री स्पून आप उसमें, टू टू थ्री स्पून आप उसमें ऐड करेंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि ये बहुत थिक हो गया है, ये बहुत थिक हो गया है, तो आपने किस चीज़ को बढ़ाना है, आपने बढ़ाना है जर्मन ग्लू को। और अगर आपको लग रहा है कि ये बहुत थिन हो गया है तो आपने कॉर्न स्टार्च को बढ़ाना है, ठीक है। तो ये कभी भी ख़राब नहीं होगा। इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है, अब ये बाहर पड़ा हुआ था मेरे पास, इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है वो round about six to seven months है। इजीली आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी आपको एक कैनवस दिखाती हूँ। वो लोग जिन्होंने मेरे साथ काम किया हुआ है या कोर्स किया हुआ है, तो उसमें एक मैंने काम किया था कि ये यही जैसो जो है मैंने अप्लाई किया था। मैं आपको दिखाती हूँ कि उसके ऊपर कहीं पर भी कोई ब्लैक डॉट वगैरह कुछ नहीं अपीयर हुआ, क्योंकि लोग कहते हैं घर में जैसो बनाया है इसमें तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। मैं आपको बता रही हूँ कि इसमें ऐसा कुछ नहीं हुआ। खैर इस क्रीम पे नहीं जाना, ये मैंने क्रीम का जो है वो एक जार यूज़ किया था। एक और चीज़ जो मैंने बनाई थी बॉटल्स को करने के लिए कि बॉटल्स मेरी सेट हो जाएं, वो थी ये texture paste. ये बहुत थिक है, ये बहुत थिक है। मैं कभी भी आप लोगों को फैंसी चीज़ें रिकमेंड नहीं करती। मैं आप लोगों को कभी भी फैंसी चीज़ें रिकमेंड नहीं करती कि आप फ़लाँ ब्रांड पे जाएं तो आप फ़लाँ ब्रांड पे जाएं, उसके बगैर गुजारा ही नहीं होगा। नहीं जी, आर्टिस्ट हैं, आप किसी भी चीज़ के साथ गुजारा कर सकते हैं। ये है मोल्डिंग पेस्ट और या texture paste आप इसे कह सकते हैं। ये काफ़ी हार्ड है, ठीक है। तो चीज़ें वही यूज़ हुई हैं, लेकिन इसमें प्लास्टर ऑफ पेरिस मैंने ज़्यादा ऐड की है। प्लास्टर ऑफ पेरिस मैंने इसमें ज़्यादा ऐड किया। अच्छा, मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि वो अप्लाई करके, यानी Homemade gesso अप्लाई करके क्या इम्पैक्ट आया है और home made texture paste apply करके क्या इम्पैक्ट आया। Just a minute.
तो ये देखें जी, मैं आप लोगों के लिए ले आई। ये आपको कुछ टेक्सचर नज़र आ रहा होगा। अब आप मुझे बताएं कहाँ इस पे कोई ब्लैक डॉट या कुछ आपको ऐसा नज़र आया? कहीं पर भी कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं है ना इस पे, ठीक है। तो ये मेरे Homemade gesso को मैंने अप्लाई किया है। आप लोगों के सामने थोड़ा सा इस पर मैं पेंट भी अप्लाई करके आपको दिखाऊंगी कि पेंट का इम्पैक्ट इस पर क्या आएगा, ठीक है जी। और जो दूसरी चीज़ है, ये मोल्डिंग पेस्ट जो मैंने अप्लाई की, ये एक टूटा हुआ ग्लास पड़ा हुआ था मेरे पास, तो मैंने कहा कि क्यों ना इसे ब्रश होल्डर बनाया जाए। तो टाइम ना मिलने की वजह से अभी तक ये पेंट नहीं हो सका। अभी आप लोगों के सामने मैं ये पेंट करती हूँ ताकि चीज़ें ज़रा क्लियर हो जाएं। तो इसके ऊपर मैंने ये अप्लाई किया। अब आप मुझे बताएं कि कहाँ पर इस पर कोई ब्लैक डॉट या फंगस वगैरह अपीयर हुई है। आपके में फंगस ज़रूर अपीयर हो सकती है, मोल्ड बन सकते हैं। उसकी सिर्फ एक रीज़न है, एक तो जब आप इसे नमी वाली जगह पे रखेंगे, नमी वाली जगह पे रखेंगे और इसमें पानी होगा, यानी नमी जो है ना, मॉइस्चर, उससे ज़रा अपनी चीज़ों को, इन दोनों चीज़ों को बचा के आपने रखना है। और इसकी शेल्फ़ लाइफ मैंने आपको बता दी है, फाइव टू सिक्स मंथ्स है, आप इसे बासानी इस ड्यूरेशन में यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैं आप लोगों को क्या ख्याल है, कलर करके दिखाऊं ये दोनों चीज़ें, ताकि आप लोग भी ये घर में बनाएं और बना के एक्सपेरिमेंट करें और फिर मुझे बहुत सारी दुआएं दें अगर ये आप लोगों के आ, लिए बेहतरीन रह गया तो। क्या ख्याल है, दिखाया जाए? ओके चलें जी, मैं अभी थोड़ा सा एक मिनट दे दें, मैं ज़रा अपने इस बोर्ड को क्लीन कर लूँ ताकि मैं यहाँ पर आपके सामने ये दोनों जो मोल्डिंग पेस्ट है और जो gesso मेड है, ये दोनों अप्लाई करके जो इम्पैक्ट आया मैं आपको दिखा सकूँ। जस्ट अ मिनट, चलें ये हो गया। अच्छा, just a minute, just a minute, clear नज़र आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। तो चलें मैं जल्दी से ये आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि ये मैंने जो बनाया हुआ है, थोड़ा सा शायद एंगल का इशू हो रहा हो, लेकिन चलें कोई नहीं, बस एक मिनट सर आप देख लीजिए। ये है जो मैंने Homemade gesso इस पर अप्लाई किया और जो इसका इम्पैक्ट आएगा वो भी अभी आप देखिएगा। Just a minute, just a minute.
ठीक है जी। अच्छा, अब मैं इसके लिए यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एक बड़ा ब्रश, ठीक है, सॉफ्ट ब्रिस्टल ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ। ये मेरा ब्रश है, कलर्स बने हुए हैं तो इसलिए टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा। मैं यहाँ पे लूँगी ब्लू कलर और आप ये इसका आपको टेक्सचर ज़रूर अपीयर होगा इसमें। अच्छा, जब भी आप लोगों ने gesso के साथ काम करना है इस तरह, यानी ये टेक्सचर देना है, तो एक काम ज़रूर कीजिएगा, या तो आपने दो कलर्स को, अपोजिट कलर्स को लेके चलना है। जैसे मैंने आपको इस सूफ़ी वाली पेंटिंग में दिखाया कि डार्क ब्लू और लाइट ब्लू दोनों कलर्स को मैं यूज़ कर रही थी। उसका क्या मकसद था, अभी जो एक ही कलर आपको दिखाया है तो इससे उतनी आ, अच्छी लुक इसकी नहीं आएगी, यानी आपको ये टेक्सचर जो है ना ये क्लियर कट पता नहीं चलेगा जब तक कि आप इस पर लाइटर टोन भी अप्लाई नहीं करते। या अगर ये लाइटर है तो मैं ब्लैक को as a dark tone use कर सकती हूँ। तो मुझे तो बड़ा मज़ा आता है ये gesso अप्लाई करके टेक्सचर काम करने का। क्यों? क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा डिटेल्स में काम नहीं करना पड़ता, ज़्यादा मेहनत आप कर देते हैं अपने gesso के साथ टेक्सचर बनाने में। आप लोगों के कोई भी क्वेश्चंस हैं आप लोग मुझे पूछ सकते हैं, साथ साथ अपने क्वेश्चंस लीव कर दें, यहाँ पे छोड़ दें, मैं अभी आपको आंसर करूँगी। जस्ट एक डिमॉन्स्ट्रेशन इसकी दे दूँ तो मैं फ़ौरन से आंसर करती हूँ कि आप लोगों के जो भी कंसर्न्स हैं, जो भी कोई क्वेश्चंस हैं। सो ये लें, ये हो गया कंप्लीट। अब आप इस पे मैं यानी एक कोट कंप्लीट हो गया मेरी तरफ से भी, पूरा बैकग्राउंड नहीं इसका बना। फिर आप इस पे अल्लाह लिखें, आप इस पे कुछ भी लिखें, बड़ा खूबसूरती से वो लिखा जाएगा। ये काम भी कर सकते हैं और एट the same time आप स्पंज भी यूज़ कर सकते हैं इसके लिए। अच्छा, ये जो रफ इस तरह से मैं ब्रश फेरती हूँ ना, इसका मतलब ये होता है जो कहीं कोई होल्स रह गए हैं, गैप्स रह गए हैं, वो भी फिल हो जाएं। ठीक है, तो ये हो गया। इसी तरह ये पोर्शन भी मैं कर लेती हूँ।
जो मैंने फ्री कोर्स स्टार्ट करवाना है वो इंशाअल्लाह ताला दिसंबर ट्वेंटी फाइव से होगा जी स्टार्ट, ठीक है। और डेली तो नहीं होगा, वो वीक में थ्री डेज आपको ट्यूटोरियल्स मिलेंगे, यानी लेसन्स उसके मिलेंगे। कौन कौन से डेज़ हैं? ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से ऑनवर्ड्स, यानी हम वीक में तीन दिन एक कोर्स और तीन दिन एक कोर्स पे बात करेंगे। तो मैं दोनों कोर्सेज ही आ, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, सूफिज़्म का भी और basics of drawing and painting, दोनों कोर्सेज। बट उसके लिए प्रॉमिस ये करें कि आप लोग रेगुलरली मेरी इन तमाम लेसन की वीडियोस को देखेंगे भी, समझेंगे भी और उनको प्रैक्टिस भी करेंगे। फ़ायदा तब है ना कि अगर आप लोग उन्हें साथ साथ फॉलो करें। तो ये देखें, ये थोड़ा सा टेक्सचर बन गया। अब क्या करना है, मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे स्पॉन्ज, ठीक है जी। जस्ट अ मिनट, मैं स्पॉन्ज ले लूँ। आप स्पंज यूज़ करना चाहें स्पंज यूज़ कर सकते हैं, या आप कोई ब्रश यूज़ करना चाहें आप ब्रश यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी जो यूज़ करूँगी वो है मेरा जादुई ब्रश। इसके बारे में तो आप सब जानते ही हैं, पहले भी ट्यूटोरियल में आपने इस ब्रश को अच्छी तरह से देखा हुआ है। तो मैं ये बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ और यूज़ करती हूँ। और अभी मैं ले रही हूँ ब्लैक कलर। जब मैंने ये टैपिंग टेक्निक करनी है ना, जब भी करनी है तो मैं बिल्कुल हल्का सा कलर लेती हूँ। और अब आप ये देखिएगा ये क्या होने लगा है। ये देखिए, बड़े एक रफ से स्ट्रोक्स जो हैं वो मैं यहाँ पर अप्लाई।
ठीक है, ये डार्कर टोन आपको मैंने दिखा दी कि डार्क जब मैंने किया तो क्या इम्पैक्ट आया। ठीक है जी, और अब मैं थोड़ा सा इसको लाइट करूँगी ताकि आप वो भी साथ ही देख लें। तो यहाँ से हम थोड़ा सा इसको सो बड़ा एक एंटीक सा आपको लुक मिलेगा इस तरह से जेसो अप्लाई करके और काम करने का। फिर आपको फ्रंट एंड पे यानी जेसो के बाद का ये जो मैं कोट कर रही हूँ इस पे बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अगर आप हर एक कलर का, ये ज़रा नोट डाउन करने हैं आप लोग, अगर आप हर एक कलर की अलग अलग लुक चाहते हैं, चाहते हैं कि हर कलर अपना आप खुल कर बताए सही से, तो फिर उसके लिए एक कलर को पहले ड्राई होने दें एंड then आप उस पर सेकंड कलर अप्लाई करें, चीज़ बहुत खूबसूरत बनेगी आपकी। ठीक है जी। सो ये तो हो गया कि मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप टेक्सचर प्रोमिनेंट कर सकते हैं, ये आपके सामने। ठीक है, अब मैं बात करती हूँ इस texture paste की, और इस पर मैं जब कलर्स अप्लाई करूँगी तो क्या रिजल्ट आएगा। जस्ट अ मिनट जी, अभी आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ। सो जी, अच्छा, अब मैं यहाँ पर जो ब्रश यूज़ कर रही हूँ ये है, ये भी इसी का ही, इसी की तरह का ब्रश है, बल्कि चलें ये ब्रश यूज़ कर लेते हैं। ये एक रफ ब्रिस्टल ब्रश है, ठीक है। ये मैं यूज़ कर रही हूँ इस जार के लिए, इस ग्लास के लिए, ठीक है। कॉपर और गोल्डन दोनों कलर्स को मिक्स करके, कॉपर और गोल्ड पेल जो था इसे मिक्स करके मैंने रखा हुआ है। और ये देखें टेक्सचर देखें आपके, क्या आपको प्रोमिनेंट हो रहा है या नहीं हो रहा। सो, आपके पास घर में कोई ग्लास या जार या कोई ग्लास की बॉटल्स अगर वेस्ट पड़ी हैं तो क्या जाता है अगर आपको बआसानी एक डेकोरेशन पीस मिल जाए उनमें से तो।
सो आप इस तरह से पहले अपनी पेस्ट बनाएं और पेस्ट बनाने के बाद जनाब आप उसे अप्लाई करें, कुछ भी स्ट्रोक्स दे के। जैसे यहाँ मैंने ये स्ट्रोक्स दिए हैं, पैलेट नाइफ यूज़ कीजिएगा इस काम के लिए। तो ये मैंने स्ट्रोक्स दिए हैं इसके। आप इसको वुडन भी दे सकते हैं, यानी ब्लैक कलर करके और फिर कहीं कहीं आप ब्राउन कलर दें तो ये बिल्कुल एक वुड कलर जो है वो बन जाएगा। या ब्राउन कलर करके तो आप उस पर ब्लैक के स्ट्रोक्स दें तो वुड कलर बन जाएगा। तो ये आइडिया कुछ समझ में आया या आप लोगों के लिए यूज़फुल है या वेस्ट ऑफ टाइम ही है, जल्दी से कमेंट्स में बताएं, क्योंकि आप लोगों की सजेशन, आप लोगों की राय सबसे ज़्यादा ज़रूरी है मेरे लिए। अब ये देखें, कोई मेहनत नहीं, कुछ नहीं करना पड़ा। अच्छा, फिर आप यही जो है वो अंदर वाली साइड पे भी आप कर देते हैं और आपका ये टेक्सचर वाला काम कंप्लीट हो जाएगा। डबल शेड देना है, कोई मसला नहीं है। उसके लिए आ, आ, कौन सा कलर सजेस्ट करते हैं आप इसके साथ? इस कलर के साथ इसके ऊपर एक हल्का सा और कलर मैंने देना है, सजेस्ट करें। सबसे पहले देखते हैं क्या सजेशन आती है, उसी कलर को मैं अप्लाई करूँगी जल्दी से। इस कलर के साथ दूसरा कलर कौन सा अप्लाई करूँ? ऑरेंज, ओके ऑरेंज भी कर लेते हैं। ब्लैक भी अच्छा लगेगा बिल्कुल। मेरे वैसे अपने माइंड में भी ब्लैक ही था कि मैं ब्लैक के साथ जाऊं, तो फिर मैंने कहा अच्छा थोड़ा सा पहले इसको ग्रीनी, लेकिन एक बात का हमेशा ख्याल रखिएगा, मैंने अभी इस लाइफ की वजह से इसको ड्राई नहीं होने दिया और फ़ौरन से दूसरा कलर अप्लाई कर दिया। अगर आप अलग अलग हर एक कलर का इम्पैक्ट चाहते हैं, जैसा कि मुझे पसंद है कि हर कलर खुल के सामने आए, अपना इम्पैक्ट अलग से दे, तो फिर वहाँ पर आपने यूज़ करना है क्या कि आपने पहले इसको ड्राई होने देना है, एक कोट को ड्राई होने दें and then you can move with other colour. ठीक है जी। सो आ, ये हो गया। मैं अभी फ़िलहाल इसके साथ ब्राउन थोड़ा सा देती हूँ ऊपर से कि ये ज़रा डार्कर लुक आए, और ब्राउन के बाद मैं इसे थोड़ा थोड़ा सा ब्लैक टच दूंगी।
ये देखें। आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को पसंद आएगी। ज़रूर इसको करें और फिर मेरे साथ शेयर करें। मुझे जब इस किस्म की चीज़ें आपने भेजनी है तो काइंडली इंस्टाग्राम पे भेजा करें, ठीक है। और इस तरह से फ़ोटोशूट करके भेजा करें कि मैं उन्हें आगे शेयर भी कर सकूं कि ये मेरे व्यूअर्स का काम है, ये मेरे उन स्टूडेंट्स का काम है जो मुझे फॉलो कर रहे हैं और मेरी दी हुई इंस्ट्रक्शंस को समझ कर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। सो ये देखें, ये इसका थोड़ा सा इम्पैक्ट आ गया। दो तीन मिनट ये ड्राई होने में लेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेते एक्रिलिक्स, आपको पता है। और फिर अभी तो नीचे मोल्डिंग पेस्ट है या टेक्सचरिंग पेस्ट है जो जल्दी से एब्जॉर्ब कर लेते। तो जैसे ये ज़रा ड्राई होगा इसके ऊपर हम ब्लैक कलर का हल्का सा कोट देंगे। तो इस तरह से आ, ये काम आप कर सकते हैं। अभी मैं आती हूँ क्वेश्चंस जो आप लोगों ने पूछे हुए हैं उनकी तरफ, ठीक है। एक मिनट जी, जस्ट अ मिनट, मुझे भी अपना ये सारा सिस्टम मूव करना होगा इधर। अच्छा, तो जो क्वेश्चंस थे, जो कोई भी क्वेश्चंस थे आप लोगों के क्या हैं? Sauda, thank you so much, आपका मैसेज आया हुआ है। Guys who are new, we welcome you. She is our teacher, one of the best calligraphy and art teacher. We have taken many courses with her. She is mashallah so intelligent and kind. Thank you. Fatima, वालेकुम अस्सलाम फातिमा। ज़रवा, आपने जो फ्री कोर्स स्टार्ट करवाने थे यूट्यूब पर, आज वो स्टार्ट क्या किया है आपने? नहीं नहीं ज़रवा, ये तो अब जो लोग रेगुलरली मेरे चैनल को फॉलो करते हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है, नोटिफिकेशन बटन जिन्होंने प्रेस किया हुआ है, उन्हें पता है कि मैं गाहे बगाहे जब कोई चीज़ परचेज़ करती हूँ तो मैं ज़रूर आप लोगों के साथ वो शेयर करती हूँ, ताकि आप लोगों का के पैसे सही जगह पे लग सकें, आपके रिसोर्सेज वेस्ट ना हों, ठीक है। आ, तो ये बस एक लाइव सेशन था, कुछ इन्फॉर्मेशन जो मुझे लग रहा था अभी तक शेयर नहीं की वो शेयर कर देनी चाहिए। मैम मैंने आपको इंस्टा में अपनी एक्रिलिक पेंटिंग सेंड की थी, आपने रिप्लाई नहीं किया। सो सॉरी फातिमा, अगर मैंने आपको रिप्लाई नहीं किया तो मैं might be there is some reason, या तो मेरे कोर्सेज स्टार्ट होने होंगे, क्योंकि जब कोर्सेज स्टार्ट हो रहे होते हैं तो बहुत ज़्यादा हेक्टिक लाइफ रूटीन हुई होती है मेरी। तो इंशाल्लाह मैं आपको बता दूंगी। आज आसिफ़ा, ओके इंशाल्लाह, थैंक यू। अच्छा जी, आज के सेशन में आप लोगों ने क्या क्या लर्न किया, आई होप कि आप लोगों के लिए यूज़फुल सेशन रहा होगा। स्टार्ट में मेरी भतीजी यहाँ पर थी तो वो बड़ी एक्साइटेड थी कि आज मैं लाइव जाऊंगी। खैर वो बोलती ज़रा सही तरह से नहीं है, थोड़ा अभी वो बैबलिंग स्टाइल है उसका, लेकिन बाकी आर्टिस्ट वो कमाल की है, काम वो मेरे साथ करती है। तो अभी तक यही सारा कुछ। ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर दोबारा से मैं बता रही हूँ, ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से कायद डे के लिहाज से मैं आप लोगों के साथ सूफिज़म पेंटिंग कोर्स पहले शेयर कर रही हूँ और फिर जनवरी वन से, फर्स्ट जैन से मैं आप लोगों के साथ basics of drawing and painting course start कर रही हूँ। दोनों कोर्सेज़ में जो लेसन्स के वीडियोस हैं वो ट्वेल्व ट्वेल्व हैं, ठीक है, और उसके अलावा ट्यूटोरियल्स मैं फिर उनमें ऐड करती चली जाऊंगी विद टाइम, ताकि आप लोग डिफरेंट टेक्निक्स लर्न करके ऑयल्स और एक्रेलिक्स दोनों में काम कर सकें विदाउट पेइंग एनी रुपी। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि मैं आप लोगों से यहाँ पर कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ी नहीं मांगी जा रही, ठीक है जी। और वो तमाम लोग जो कैलीग्राफी लर्न करना चाहते हैं, चाहे वो ट्रेडिशनल कैलीग्राफी है, कैलीग्राफी बेसिक्स यानी कैलीग्राफी पेंटिंग बेसिक्स है जिसमें एक्रेलिक्स बता रही हूँ, और एडवांस कैलीग्राफी पेंटिंग है, तो उन लोगों के लिए कोर्सेज़ मेरे अवेलेबल हैं, आप लोग कोर्सेज़ ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन आ, उसकी न्यू न्यू कोर्सेज़ के इंटेक जो है वो स्टार्ट होगी आफ्टर ट्वेंटियथ जनवरी। ट्वेंटियथ जनवरी के बाद न्यू कोर्सेज़ के लिए, मतलब न्यू रजिस्ट्रेंट्स के लिए, न्यू स्टूडेंट्स के लिए मैं रजिस्ट्रेशंस ओपन करूँगी। सो, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर। अगर किसी का कोई क्वेश्चन है आप पूछ सकते हैं, otherwise I am going to end this live stream video. Ji please. तो मेरे ख्याल से अब आप में से किसी का कोई क्वेश्चन नहीं है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।